नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका youth agriculture के एक और नए वीडियो में। जिन किसान बंधुओं का खेत अभी खाली है, जो सब्जी वर्गीय खेती नहीं करते हैं या फिर वो आलू लगा लिए और अभी उनकी खेत खाली पड़ी हुई है, या फिर सरसों की कटिंग हुई और खेत खाली पड़ी हुई है, तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। उनको अभी कौन सी खेती करनी चाहिए जो कि आपको काफ़ी बढ़िया बेनिफिट दे देता है शॉर्ट टर्म में। तो शॉर्ट टर्म में उनको बेनिफिट के लिए आप moong ki kheti ज़रूर कर लें। अभी moong ki kheti, मूंग का जो है मार्केट में मूंग का रेट बहुत बढ़िया है और मूंग हमारे घरों में भी बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज किया जाने वाला चीज़ है, काफ़ी पौष्टिक चीज़ है। लोग उसको फुला करके भी खाते हैं, सुबह में डाइटिंग में भी लोग उसका प्रयोग करते हैं और उसकी दाल तो काफ़ी बढ़िया हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छी होती ही है। साथ ही साथ अगर मूंग, काफ़ी सारे किसान बंधु मूंग लगा करके और उसकी जुताई करवा देते हैं। मैं राय दूंगा कि आप मूंग लगाइए और उसकी एक तुड़ाई ले लीजिए, एक दो तुड़ाई ले लीजिए और उसके पश्चात उसकी जुताई करवा दीजिए, तो खेत में आपके खाद का भी काम कर जाएगा और कुछ आपको बेनिफिट भी हो जाएगा। मूंग का बीज आप दो तरीके के बीज आजकल मार्केट में मौजूद है, एक हाइब्रिड होता है, एक अपना देसी बीज होता है। तो जो देसी बीज है वो आप ज़्यादा लगाने की कोशिश करें। धीरे धीरे देसी बीज मार्केट से समाप्त होती जा रही है। देसी बीज का रेट चलानी से ज़्यादा भी होता है। जो हाइब्रिड होता है उसको आम भाषा में लोग चलानी बीज बोलते हैं। तो देसी बीज लगाने की आप कोशिश कीजिए, देसी बीज ही ज़्यादा पौष्टिक चीज़ उसमें होती है और वो छोटी छोटी आकार की जो होती है मूंग, उसकी उसी का हम घरों में तड़का भी बनाते हैं, उसी का फुला करके खाने में भी उसका उसी का प्रयोग ज़्यादा मात्रा में लोग करते हैं, क्योंकि उसमें पौष्टिक चीज़ें ज़्यादा होती है। और ये धीरे धीरे मार्केट से जो समाप्त होते जा रहा है ना, तो इसका रेट भी बढ़ते जा रहा है। तो इसको हम बीज में भी बेच सकते हैं नेक्स्ट ईयर में, अगर इसका रेट थोड़ा बहुत डाउन लगे आपको तो बीज में भी इसका इसको हम बेच सकते हैं। दूसरी जो खेती है वो तिल की खेती है। तिल की खेती भी किसान बंधु अभी के समय में कर सकते हैं और ये भी काफ़ी अच्छी अच्छा इनकम देती है किसान बंधु को। इसका तेल जो होता है वो मार्केट में आ, मतलब कि खाने के लिए भी यूज होता है और सनातन धर्म में, हिंदू समाज में उसकी लोग पूजा करने में भी उसका काफ़ी ज़्यादा प्रयोग करते हैं। उसी का दिया जलाया जाता है शाम को घरों में। तो तिल की खेती भी किसान कर सकते हैं, चाहे वो सफ़ेद तिल हो या फिर काला तिल हो। काले तिल का महत्व थोड़ा ज़्यादा होता है, तो काले तिल काले तिल का पर, अगर काले तिल संभव हो तो आप काले तिल की खेती ज़रूर करें, या नहीं तो सफ़ेद तिल भी आप लगा सकते हैं। तो इस तरीके से ये दो खेती काफ़ी महत्वपूर्ण है, अंडररेटेड खेती है, इसको लोग जल्दी चूज नहीं करते हैं। आप इसका चुनाव करके जो जो किसान बंधु, इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं है, सिर्फ आपने लगाई और इसमें हल्के फुल्के खाद या फिर पहले से भी हमारे खेत में खाद मौजूद होते हैं, तो अगर आप खाद नहीं भी देते हैं तो ये आसानी से हो जाती है। तिल में थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ता है, थोड़ी खाद ज़्यादा देनी पड़ती है। तो moong ki kheti में आएंगे, थोड़े बहुत कीट आते हैं, फल छेदक आजकल के हर हर फसल में फल छेदक आने लगे हैं तो आप उसके लिए एक दो स्प्रे कर दें, एक माइक्रो न्यूट्रिएंट का स्प्रे ज़रूर कर दें। और तिल की खेती में भी आप मिट्टी में थोड़ी बहुत खाद खली का प्रयोग करें, जैविक खाद या फिर डीएपी पोटेशियम का प्रयोग जरूर करें मूंग में भी और तिल में भी। और तिल में एक माइक्रोन्यूट्रिएंट और एक हल्की इंसेक्टिसाइड का प्रयोग आप तब कर दें जब वो फ्रूटिंग लेने वाला हो उस वक्त में, ताकि हमारे फल में कोई कीट नहीं आए और हमारी फसल स्वस्थ रहे। तो ये दो खेती का चुनाव आप जरूर कर लीजिए। बाकी डीपली जानकारी के लिए तिल की खेती हमें कैसे करनी है, मूंग की खेती हमें कैसे करनी है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।